दोस्तों अगर इस तरीके का लॉस रिकवर करना है आपको तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप देख सकते हैं, फेक एंड फ्रॉड चैनल से दूर रहिएगा। कल की देखिएगा हम लोग डिस्कशन करेंगे। आज हम लोगों ने आपको बताया था कि यहाँ पे बिग गैप अप ओपनिंग होगी, यानी कि जो ओपनिंग होगी वो बिग गैप अप होगी और उसके बाद भी आपको कॉल साइड पे ही वर्क करना है। तो जितने लोगों ने 11 बजे तक ट्रेड करा है, इवन मुझे लगता है कि अगर आपने 9:30 तक भी ट्रेड करा होगा, 9:45 तक भी ट्रेड करा होगा, तो आपका प्रॉफिट आ चुका होगा, बहुत शानदार प्रॉफिट आया होगा। उसके बाद आपको ट्रेडिंग करने की जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि उसके बाद बहुत ज़्यादा प्रीमियम टिके हुआ है। तो शानदार प्रॉफिट बना, चुपचाप प्रॉफिट बना। प्रॉफिट को घर ले जाने में दिक्कत हो रही है लोगों को। एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या आती है, आप घर नहीं ले जा पा रहे हो। आपका प्रॉफिट बन गया तो आपको एक होता नहीं, एक, एक वो फोमो हो जाता है कि कहीं आज ही, आज ही मैं सारा अपना लॉस रिकवर कर लूं, और उसमें आप अंत में लॉस के साथ क्लोज करते हो। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़े रहिए, और आप जुड़े रहेंगे तो आपको लगेगा कि हर दिन एक नई अपॉर्चुनिटी है और आपको छोटे-छोटे प्रॉफिट होते रहेंगे। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा कल रिलायंस पैनिक देने वाला है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आपने देखा कि रिलायंस की आज ओपनिंग हुई थी कितने पर, 1% रिलायंस अप था, ये आप जानते हो। और रिलायंस 1% जब अप था तो वहां से ऐसा क्या सिनेरियो बना कि रिलायंस यहां पे देखिएगा निगेटिव क्लोजिंग दे रहा है। रिलायंस ने कोई क्लोजिंग दी है 0.70% के आसपास, यानी कि 1% से कम के आसपास की रिलायंस ने क्लोजिंग दी है। लेकिन एनएसई ने एक सर्कुलर, एक एक्सचेंजेस में देखिएगा एक नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें बताया गया कि रिलायंस इंडस्ट्री के आने वाले 3 महीनों के जो फ्यूचर के ऑप्शन के देखिएगा कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो 19 जुलाई को क्या हो जाएंगे, एक्सपायर हो जाएंगे। तो इसका मतलब है जल्दी जल्दी बिकवाली देखने को मिलेगी, क्योंकि 20 जुलाई को रिकॉर्ड डेट है डी मर्जर की। तो डी मर्जर भी एक पर्टिकुलर इशू है। कॉन्ट्रैक्ट्स देखिएगा एक नई बात आ गई, तो स्टॉक में देखिएगा इतना ज़्यादा ओवरबॉट जोन में स्टॉक था तो इसमें गिरावट देखने को मिलेगी। अब मैंने आपको देखिएगा जी दिखा रहा हूँ जीडीआर, जो देखिएगा आपका लंदन स्टॉक एक्सचेंज में देखिएगा ओपन है। तो अब आप देख सकते हैं यूके लंदन में अब रिलायंस की इस समय क्या स्थिति है कि वो 2% तक डाउन है। ये देखिए 2% तक की गिरावट है। तो कल ये पहला पैनिक क्रिएट करेगा निफ्टी के लिए, पहला पैनिक क्रिएट करेगा क्योंकि रिलायंस डाउन हो सकता है। ये आपके लिए बहुत बड़ी अपडेट है। दूसरी बड़ी बात क्या है कि अभी अगर आप देखेंगे एचडीएफसी बैंक, तो वो भी देखिएगा आपको पता है पूरी तरीके से आज मोमेंटम में तो रहा, लेकिन उसमें भी आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। और अभी तक एचडीएफसी बैंक का जो एडीआर है वो एज सच कोई बहुत बड़ी तेजी नहीं दिखा रहा। तो हो सकता है अंत में ये भी क्या होता है प्रॉफिट बुकिंग के साथ क्लोज होगा।
जिसका इंपैक्ट भी कल मार्केट में देखने को मिलेगा। निफ्टी बैंक आज पूरे दिन मजबूत नहीं हुआ, मतलब बहुत कोशिश की, 45 गैप अप हुआ, बिग गैप अप हुआ, साढ़े तीन सौ चार सौ पॉइंट का गैप अप आपको देखने को मिला, लेकिन उसके बाद ज्यादा देर तक मजबूती को क्रिएट नहीं कर पाया क्योंकि एचडीएफसी बैंक में उतना अच्छा मोमेंटम देखने को नहीं मिला है। तो ये एक पर्टिकुलर देखिएगा इश्यू आपका आने वाला है। दूसरा पैनिक आ रहा है कि यहाँ पे रेट हाइक जरूर होगा, रेट हाइक जरूर होगा तो ऐसे में रिसेशन जैसे हालात ना बन जाएं, जिसके कारण से बॉन्ड मार्केट में भी देखिएगा यहाँ पे पैनिक देखने को मिल रहा है। तो आज का पैनिक बॉन्ड मार्केट का अच्छा क्यों नहीं है? क्योंकि हमारी करेंसी अप है, डॉलर अप है और बॉन्ड मार्केट डाउन है। तो इसका संकेत ये माना जाता है कि अब जो जुलाई की मीटिंग है उसमें भी फेड क्या कर सकता है, रेट हाइक कर सकता है, जिससे रिसेशन स्लो डाउन जैसी स्थिति देखने को मिलेगी। जिस पैनिक के कारण देखिएगा जर्मनी और समथिंग देखिएगा कई जगह पे चार चार परसेंट तक की गिरावट है, कहाँ पे, बॉन्ड मार्केट में। तो ये भी कल के लिए अच्छा संकेत नहीं है। इसके अलावा आप देखेंगे ये तब अच्छा संकेत होता जब हमारी करेंसी लगातार एप्रिशिएट हो रही होती। हमारी करेंसी ने कल बहुत अच्छा एप्रिसिएशन दिया था, बट फिर से बाउंस बैक होके 82 का लो फिर से देखिएगा अचीव कर लिया है। इवन 82.1 का भी देखिएगा अचीव हो जाएगा जब तक देखिएगा मार्केट क्लोज होगा। तो ये अच्छी बात नहीं है मार्केट के लिए कल के लिए। और आगे अगर आप बात करेंगे तो सिल्वर देखिएगा, गोल्ड, कॉपर अप है। तो जब एसेट क्लास बहुत ज़्यादा अप होती है वो भी अच्छा इक्विटी मार्केट के लिए संकेत नहीं होता, क्योंकि लोग पैसा यहाँ से निकाल के, stock market में तो हम लोग ऑल टाइम हाई पे खड़े हुए हैं, तो यहाँ से पैसा निकाल के कहीं ना कहीं चीज़ों को इन्वेस्ट करते हैं। और क्रूड और ब्रेंट ऑयल में कोई ऐसा तेजी नहीं है तो वो रिलायंस को इम्पैक्ट कर सकती है। तो ये कुछ मल्टीपल रीजन है, मल्टीपल। और निफ्टी बैंक आज लगातार सेकंड डे देखिएगा, कल भी यहाँ पे क्लोजिंग हुई थी कहीं पर और आज भी यहीं पे कहीं क्लोजिंग हुई है। तो आप देख सकते हैं लगातार तीन बार सपोर्ट को टच कर चुका है। तो मुझे लगता है कल पहला लेवल आपको देखने को मिल सकता है चवालीस चार सौ चालीस का पहला सपोर्ट आपको ये देखने को मिल सकता है। अगर ये टूटेगा तभी बड़ा पेन आएगा, अदरवाइज चवालीस चार सौ चालीस का लेवल कल आपको देखने को मिल सकता है, जो कि बार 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 निफ्टी बैंक यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। और अब हो सकता है कल आपको सपोर्ट टूटता देखने को मिले। ऊपर की तरफ यही आपका रेजिस्टेंस रहेगा, क्योंकि यहाँ पे काफी ज्यादा पैनिक निफ्टी बैंक के लिए देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप देख रहे हो लगातार तीन दिनों से बार बार मार्केट यहाँ पे टच हो रहा है और यहीं पे क्लोजिंग दे रहा है। निफ्टी 50 के लिए देखिएगा क्या है, निफ्टी 50 में ज़्यादा ज़्यादा स्ट्रेंथ है और आपको पता है उन्नीस तीन सौ चालीस का लेवल इनका बहुत ही अच्छा सपोर्ट है, तो ये लेवल कल आपको देखने को मिल सक-, सकता है। अगर इसके नीचे मार्केट जाता है तभी बड़ा पेन आएगा, वरना आपका उन्नीस चार सौ चालीस पहला आपका बढ़िया रेजिस्टेंस होगा और दूसरा होगा उन्नीस पाँच सौ का। तो इन पर्टिकुलर लेवल पे वर्क करिएगा। कल आपको देखिएगा निगेटिव ओपनिंग देखने को मिल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.